तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के तरफ से अपने हथियारों को एक्सपोर्ट करने को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा है और दोस्तों, इस प्रयास में भारत के द्वारा अपने कई सारे हथियारों को अलग अलग देशों के सामने ऑफर के तहत रखा भी गया है और दोस्तों, भारत अपने इस प्रयास में पिछले साल काफी हद तक सफल भी हुआ है। दोस्तों, भारत जिन हथियारों को अन्य देशों को बेचना चाहता है उसमें भारत के आकाश मिसाइल, ब्रह्मोस मिसाइल जैसे मिसाइल तो है ही, साथ में तेजस भी एक प्रमुख हथियार है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही भारत को अपने तेजस एयरक्राफ्टों को लेकर पहला सफलता मिल सकता है और शायद ये सफलता किसी और देश से नहीं बल्कि Nigeria जैसे देश से आए, क्योंकि दोस्तों रिपोर्ट में ये भी दावा किया जा रहा है कि तेजस एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर भारत Nigeria के साथ बातचीत भी कर रहा है। दोस्तों, भारत के रक्षा सचिव मतलब defence secretary Giridhar Aramane के तरफ से हाल ही में गवर्नमेंट के डिफेंस एक्सपोर्ट को लेकर उठाए गए इनिशिएटिवों के बारे में जिक्र किया गया और उनके तरफ से ये भी बताया गया है कि फ्रेंडली कंट्रियों को तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने के लिए भारत की तरफ से किस तरीके से प्रयास चलाया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों, उनका ये भी कहना था कि भारत अपने द्वारा बनाए हुए हथियारों को एक्सपोर्ट करके अन्य देशों के साथ अपने रिलेशनशिप को और मजबूत करना चाहता है और करंटली इस कारण से भारत Nigeria के साथ तेजस एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर बातचीत भी शुरू किया है। और दोस्तों, Giridhar Aramane के तरफ से अपने बयान में यह भी कहा गया है कि भारत तेजस एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट को अंजाम देने के लिए कॉम्प्रिहेंसिव प्राइस के साथ इन एयरक्राफ्टों का ऑफर रखेगा और इवन इन एयरक्राफ्टों को कई तरीके के फ्लेक्सिबल ऑफर के तहत भी ऐसे फ्रेंडली कंट्रियों के सामने रखा जाएगा, जिनमें स्वदेशी हथियारों के प्रयोग से शुरू करके कई तरीके के अलग अलग प्रयोग भी होगा ताकि उन देशों की आवश्यकताओं को भी पूरा किया जा सके और उन देशों में एयरक्राफ्टों को प्रमोट भी किया जा सके। दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट असल में भारत के डिफेंस टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा परिचय था और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को डेवलप करके भारत की तरफ से यह भी दिखाया गया है कि भारत ऐसे क्रिटिकल टेक्नोलॉजी और सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंटों को बना सकता है। इन एयरक्राफ्टों के डिजाइन का काम असल में defence research and development organisation के शाखा मतलब Aeronautical डेवलपमेंट एजेंसी के तरफ से किया गया है, तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग का काम हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कर रहा है। दोस्तों, तेजस मार्क वन और मार्क वन ए असल में एक हल्के वजन के मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है जो कि कटिंग एज एवियोनिक्स और इक्विपमेंटों के वजह से पहचाना जाता है, तो वहीं पे इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी काफी बेहतर है। और दोस्तों, तेजस मार्क वन ए असल में तेजस मार्क वन के एक इनहेंस और अपग्रेडेड वर्जन है जिसमें कई तरीके के नए मॉडिफिकेशन किया गया है, जैसे कि एयरक्राफ्टों में air to air refuelling systems लगाया गया है, एयरक्राफ्ट में एक active electronical scan array radar, beyond visual range air to air missile और ऑनबोर्ड ऑक्सीजन जनरेशन सिस्टम्स को भी लगाया गया है। दोस्तों, Giridhar Aramane की तरफ से अपने बयान में यह भी कहा गया है कि भारत जिस तरीके से अपने हथियारों को एक्सपोर्ट करने के लिए प्रयास चला रहा है, ये असल में एक बहुत ही बड़ा और पॉजिटिव प्रयास है और इस प्रयास के अंतर्गत पिछले कुछ सालों में भारत को कई जगहों में सफलता भी मिला है। और तेजस एयरक्राफ्टों को फ्रेंडली कंट्रियों में बेचने को लेकर गवर्नमेंट के जो प्रयास है वो काफी बड़ा प्रयास है, क्योंकि इससे भारत के जो डिफेंस इक्विपमेंट है उसका एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा और साथ ही साथ भारत के जो डिफेंस रिलेशनशिप है वो भी कई सारे देशों के साथ मजबूत होगा और आने वाले समय में इससे भारत के इन्फ्लुएंस को भी मजबूत किया जा सकेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि अब तक सस्ते एयरक्राफ्ट और हल्के एयरक्राफ्ट के रूप में ज्यादातर रशियन और चाइनीज इक्विपमेंटों को ही पहचाना जाता था और।
और जब से रशिया के ऊपर अमेरिका और अन्य देशों का प्रतिबंध लगा है, तब से एक्सपोर्ट मार्केट में केवल मात्र चाइना के ही एयरक्राफ्टों को सस्ते एयरक्राफ्ट और हल्के वज़न के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता था। पर भारत की तरफ़ से तेजस एयरक्राफ्टों को निर्माण करके एक तरीके से चाइना के इस मार्केट शेयर के ऊपर जहाँ पे अपना दावा ठोका गया है तो वहीं पे चाइना के जो इक्विपमेंट है वो दोयम दर्जे के मतलब घटिया दर्जे के होने के कारण कई सारे देश परेशान था, लेकिन अन्य ऑल्टरनेटिव नहीं होने के कारण मजबूरन चाइना के हथियारों को परचेज कर रहा था। भारत के हथियार आने के बाद एक तरीके से चाइना के एक्सपोर्ट मार्केट के ऊपर जो शेयर है वो तो कमेगा ही, साथ में कई सारे देशों के सामने ऑल्टरनेटिव हथियार भी मिलेगा और बेहतर हथियार भी उन्हें मिलेगा। हालाँकि दोस्तों, Nigeria पहला ऐसा देश नहीं है जिसके सामने भारत के द्वारा तेजस एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है, बल्कि इसके अलावा भारत, इजिप्ट और मलेशिया जैसे देशों को भी तेजस एयरक्राफ्टों का ऑफ़र कर चुका है। हालाँकि मलेशिया के तरफ़ से तेजस की जगह में कोरियन एफ़ फिफ्टी एयरक्राफ्टों को परचेज किया गया है, पर इजिप्ट के साथ भारत का बातचीत चल रहा है, जबकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक शायद इंडोनेशिया को भी आने वाले समय में भारत के द्वारा तेजस एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया जाए। और दोस्तों, हथियारों के एक्सपोर्ट को अगर देखा जाए तो भारत का तेजस एयरक्राफ्ट ही एक्सपोर्ट के लिस्ट में एकमात्र हथियार नहीं है, बल्कि भारत के द्वारा बनाया हुआ और भी कई सारे हथियार एक्सपोर्ट लिस्ट में है, जिसमें भारत के खुद के डिज़ाइन किया हुआ स्वदेशी आर्टिलरी से शुरू करके रॉकेट सिस्टम मतलब एटीएजीएस जैसे आर्टिलरी और अन्य आर्टिलरियों से शुरू करके पिनाका जैसे रॉकेट सिस्टम, भारत के नाग जैसे anti tank guided missile, Akash जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल, अस्त्र जैसे air to air missile, Varunastra जैसे टॉर्पेडो, ब्रह्मोस जैसे दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन क्रूज मिसाइल भी एक्सपोर्ट के लिस्ट में है। और दोस्तों, स्मॉल आर्म्स और एमुनेशन तो पहले से ही भारत के द्वारा बड़े मात्रा में अलग अलग देशों को बेचा जा रहा था। और दोस्तों, कुछ रिपोर्ट के मुताबिक साल 2023 में तो भारत के द्वारा हथियारों के एक्सपोर्ट के मामले में एक बड़ा रिकॉर्ड किया गया और करीब करीब दो बिलियन डॉलर के आसपास के हथियारों को भारत की तरफ़ से खाली बेचा ही नहीं गया, बल्कि करीबन 85 कंट्रीज़ में भारत ने अपने हथियारों को बेचा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस के तरफ़ से हथियारों को बेचने को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा है तो वहीं पे लो कॉस्ट सोल्यूशनों को भी तलाशा जा रहा है ताकि लो कॉस्ट ड्रोन मतलब सस्ते ड्रोनों को आसानी से काउंटर किया जा सके और सस्ते ड्रोनों को काउंटर करने के लिए ज़्यादा खर्चा ना हो। दोस्तों, रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस के तरफ़ से भारत के जो सुरक्षा है उसे और मज़बूत करने के लिए प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के साथ एक बहुत बड़े डिस्कशन को अंजाम दिया जा रहा है। और दोस्तों, इस डिस्कशन के अंतर्गत कटिंग एज टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किया जाएगा, जिनमें drone, unmanned aerial vehicle, electronic warfare system और एयर डिफेंस सिस्टम तो शामिल है ही, साथ में low cost anti drone system भी शामिल है ताकि लो कॉस्ट ड्रोनों को काउंटर किया जा सके। और दोस्तों, ये एक तरीके से इंडियन आर्म फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन का भी प्रयास है। और दोस्तों, इस प्रयास के अंतर्गत मॉडर्न वॉरफेयर के लिए आर्म फोर्सेस को तैयार किया जाना है। और दोस्तों, आप लोगों को ये भी बता दूँ कि इसमें प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को इसीलिए जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है ताकि इस प्रोसेस को और एनहेंस किया जा सके। अब दोस्तों, नया जनरेशन के जो वॉरफेयर है वहाँ पे tank, missile, submarine, warship, aircraft का इस्तेमाल तो हो ही रहा है, साथ में ड्रोनों को भी बड़े मात्रा में इस्तेमाल किया जा रहा है। और दोस्तों, ड्रोनों को काउंटर करने के लिए भी कई तरीके के काउंटर ड्रोन सिस्टम है, लेकिन इन इस दरमियान जिस तरीके से लो कॉस्ट और छोटे आकार के ड्रोन वॉरफेयर में हिस्सा ले रहा है और इससे जिस तरीके से नुकसान पहुँचाया जा रहा है, उसे भी काउंटर करना आवश्यक बन चुका है। रशिया यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान आप सब लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से बड़े मात्रा में यूक्रेन के द्वारा लो कॉस्ट ड्रोन मतलब कम खर्चेलू छोटे आकार का ड्रोनों का इस्तेमाल किया गया। और दोस्तों, हाल ही में आप लोग ये भी सुने होंगे कि रेड सी के अंदर किस तरीके से अलग अलग जहाजों के ऊपर ड्रोनों से हमला हो रहा है। और दोस्तों, ये सभी मामला असल में छोटे आकार के ड्रोन को लेके है, जो कि बनाना भी काफ़ी आसान होता है और ऐसे ड्रोनों को ऑपरेट करना काफ़ी कम खर्चेलू होता है, जिससे कि दोस्तों ऐसे जो ड्रोन है, इसे हमला में काफ़ी बेहतरीन ढंग से उपयोग किया जा सकता है। और दोस्तों इसे काउंटर करने के लिए अगर ट्रेडिशनल तरीका अपनाया जाता है तो ये एक तरफ़ जहाँ पे काफ़ी खर्चेलू है तो वहीं पे जो करंट ट्रेडिशनल तरीका है वो छोटे आकार के ड्रोनों के खिलाफ इतने अधिक इफ़ेक्टिव भी नहीं है। और दोस्तों ड्रोनों के इस तरीके के उपयोग को देखते हुए तो यही लग रहा है कि आने वाले समय में हर तरीके के लड़ाई में ऐसे ड्रोनों को अवश्य इस्तेमाल किया जाएगा। और शायद इन्हीं कारणों के वजह से इंडिया के तरफ़ से भी अभी से ही ऐसे ड्रोनों को काउंटर करने को लेके प्रयास शुरू कर दिया गया है। और ये प्रयास भी ऐसा होना चाहिए कि ऐसे हल्के वज़न के कम कॉस्ट वाले ड्रोनों को काउंटर करने के लिए ज़्यादा खर्चा ना हो। दोस्तों, रेड सी के अंदर जिस तरीके से ड्रोनों का उपयोग करके बड़े आकार के जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है, ये असल में सभी देशों को ड्रोन को लेकर सोचने को मजबूर कर दिया है। क्योंकि दोस्तों, काफ़ी कम खर्चा में मतलब कुछ ही सौ डॉलर में ऐसे ड्रोन बन जाता है, जिसका उपयोग करके कई मिलियन डॉलर के बड़े हथियारों तक को न्यूट्रलाइज किया जा पा रहा है। हालाँकि दोस्तों, संपूर्ण रूप से ये जो ड्रोन है, ऐसे जहाजों को डुबाने में तो सक्षम नहीं है, लेकिन लड़ाई के दरमियान अगर ऐसे जहाजों के ऊपर हमला होता है और कुछ दिन के लिए ये जहाज़ भी अगर लड़ाई से बाहर हो जाता है, तब भी ये बहुत बड़ा चिंता का विषय होगा। अब दोस्तों, प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के जिम्मे में ऐसे एंटी ड्रोन सिस्टम और ऐसे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम बनाने का काम दिया जाएगा, जो कि ऐसे ड्रोनों के हमले को न्यूट्रलाइज कर सके और ज़रूरत पड़ने पे इस तरीके के इक्विपमेंटों को भारत अपने शिपिंग लाइंस के साथ मतलब कमर्शियल जहाजों के साथ भी इस्तेमाल कर सके। हालाँकि कमर्शियल जहाजों के अंदर एंटी ड्रोन सिस्टमों को इस्तेमाल करने को लेकर फ़िलहाल तो इस तरीके का कोई खबर नहीं आया है, लेकिन मेरा मानना यह है कि कमर्शियल जहाजों में ऐसे एंटी ड्रोन सिस्टम इस्तेमाल करने से बेटर है कि इन जहाजों को प्रोटेक्शन दिया जाए और प्रोटेक्शन के लिए ऐसे इफ़ेक्टिव तरीके को अपनाया जाए कि हज़ारों के संख्या में भी अगर लो कॉस्ट ड्रोनों का उपयोग किया जाता है, तब भी उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए ज़्यादा खर्चा ना हो और इफेक्टिवली वो न्यूट्रलाइज हो सके। ऊपर से हाल फ़िलहाल में पाकिस्तान के तरफ़ से भी ऐसे लो कॉस्ट ड्रोनों का इस्तेमाल करके भारत के अंदर आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने में मदद किया जा रहा है, जैसे कि हथियारों का सप्लाई और नार्कोटिक्स का सप्लाई किया जा रहा है और इसे रोकने के लिए भी भारत को ऐसे ही एक इफ़ेक्टिव सोल्यूशन का ज़रूरत है। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत की तरफ़ से कई तरीके के एंटी ड्रोन सिस्टमों का डेवलपमेंट किया जा चुका है और किया जा भी रहा है, लेकिन इससे भी इफ़ेक्टिव और लो कॉस्ट सिस्टमों का आवश्यकता है ताकि इसे संपूर्ण बॉर्डर एरिया में और लगभग सभी तरीके के इंस्टॉलेशनों में डिप्लॉय किया जा सके। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या भारत Nigeria को तेजस मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट कर पाएगा या नहीं? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।